तो चलिए स्टूडेंट, आज आपके लिए एक लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब लेके आए हैं जो कि only ten plus two pass student जो हैं उनके लिए हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो किस प्रकार की जॉब है, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, क्या फीस है, क्या सिलेबस है, कैसे क्या होगा, वो पूरी कंप्लीट आपको जानकारी देंगे और कौन-कौन से सर्टिफिकेट इसमें आप लगा सकते हैं वो भी आपको बताएंगे। तो पूरी वीडियो देख लीजिएगा, तभी आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए, ये है आपका डिपार्टमेंट जहाँ पे जो आपकी पोस्ट है वो निकली हुई है, Jawaharlal institute of post graduation medical education and research, ठीक है। ये फॉर्म है, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का नीचे देखिए ऑप्शन मिलेगा। इससे पहले आपको हम डिटेल एडवर्टाइजमेंट आपको दिखा देते हैं। इसमें जो है वैकेंसी सारी आपको अप्लाई नहीं करनी है, जो आपको अप्लाई करनी है वो हम आपको बता देते हैं। तो इसके लिए आपको आना है नीचे, पहले देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए पूरा एक प्रोस्पेक्टस इन्होंने बना दिया है, काफ़ी अच्छा। यहाँ पे सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी। तो पहले इंपॉर्टेंट डेट हम देख लेते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन जो स्टार्ट हुआ है 22 फरवरी से, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोज आपका होगा 18/3 को। चलिए ठीक है। डाउनलोड आपका हॉल टिकट जो है वो डाउनलोड होगी 25/3 को और डेट ऑफ एग्जामिनेशन भी ऑलरेडी डिक्लेयर कर दी गई, यानी कि 2 अप्रैल को। तो आपके पास अभी वन मंथ का समय है, ईजिली आप इसको तैयारी कर सकते हैं। जो बच्चे पहले से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो वन मंथ काफ़ी होगा। अब इसमें बहुत, अब देखिए डेंटल डिपार्ट आपका मेडिकल डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पे अधिकतर जो पोस्ट है वो मेडिकल से संबंधित है, ठीक है। इस पे आपको आना है पेज नंबर टेन पे। पेज नंबर टेन पे आपके लिए वैकेंसी अवेलेबल है, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं वो ये पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इसेंशियल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस यहाँ पे देखिए दिया गया है। जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट है, आपको अप्लाई करनी है, जिसका कोड है one nine two zero two three, ठीक है। ये पोस्ट आपको अप्लाई करनी है और टेन ट्वेल्थ पास से मांगा गया है और या इक्विवेलेंट हो आपके पास किसी भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से। और इसमें मांगा गया है आपका a typing speed of thirty five word per minute in English में और 30 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी में होनी चाहिए, ओनली कंप्यूटर पे, ठीक है। कंप्यूटर पे आपको करनी है, कीबोर्ड पे। 35 वर्ड जो है आपकी पर मिनट और 30 वर्ड आपका जो होना चाहिए करस्पॉन्ड होना चाहिए और दस हज़ार पाँच सौ के डी पी एच होना चाहिए और नौ हज़ार के डी पी एच आपका एवरेज होना चाहिए, जो कि फाइव की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड में आपका आना चाहिए। तो इसके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई चैनल पे आपको मिल जाएगी टाइपिंग प्रैक्टिस वाली, आप देख सकते हैं। पे स्केल इसमें रहेगा उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये, लेवल टू पे मैट्रिक्स के अनुसार सेवन पे कमीशन में, ठीक है। तो अच्छी खासी वैकेंसी है, बीस हज़ार रुपये करीब सैलरी है, टेन प्लस टू मांगा गया है और इसमें आपका देखिए टाइपिंग का सर्टिफिकेट आपको नहीं लगाना है। अगर आपने बीसीसी किया हुआ है, ठीक है, बेसिक कंप्यूटर कोर्स आपका जो है, ट्रिपल सी कंप्यूटर कोर्स आपके पास है, O Level है, या फिर डेटा एंट्री का कोई सर्टिफिकेट है, डी डी ए होता है, पी जी डी सी ए, तमाम जो डी सी ए वगैरह ये सर्टिफिकेट है, इसमें आपको टाइपिंग वगैरह सिखाया जाता है, ठीक है। आपको अलग से सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फॉर्म भरेंगे तो टेन लगाएंगे, टेन प्लस टू लगाएंगे इसमें, और साथ ही ट्रिपल सी बी सी सी हो इसको भी आप उसमें ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। ऐसे एक्सपीरियंस आपका काउंट हो जाएगा। तो ये है आपके लिए वैकेंसी जो आपको अप्लाई करनी है। और, और क्या क्या इसमें है मैं आपको बता देता हूँ। बाकी जो वैकेंसी है अगर आप उसके लिए भी एलिजिबल हैं, एक वैकेंसी और आपको मिल जाएगी, यहाँ पे दे सकते हैं, स्टेनोग्राफर की है, ठीक है। अगर इसको भी अप्लाई करना चाहते हैं इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ सैलरी है, टेन प्लस टू इसमें भी है, और स्किल टेस्ट इसका नॉर्मल आपका होगा, ठीक है। और ये सारा टेस्ट देखिए आपका कंप्यूटर पे ही होना है, फिफ्टी मिनट और सिक्सटी मिनट का ये आपका दिया गया, ठीक है। तो एक इसको अप्लाई कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। बाकी इसका एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको दे दिया है और यहाँ पे आपको दिखा देते हैं। जो इसका अप्लीकेबल है वो यहाँ पे दिया गया है, फिफ्टीन हंड्रेड है ट्रांजेक्शन, ठीक है। और ओबीसी का आपका फिफ्टीन हंड्रेड है, एस टी एस टी का ट्वेल्व हंड्रेड यहाँ पे देखिए दिया गया है, ठीक है। तो ये इसका जो है सैलरी एग्जेम्पशन है, इसको आप अप्लाई करें। अप्लाई का जो लिंक है वो यहाँ पे देखिए दिया गया है, ठीक है। इसी में आपको मिल जाएगा नीचे। और नेम ऑफ द कैंडिडेट है, मोबाइल नंबर है, कंफर्म ईमेल, ठीक है। और फिर आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन पे टिक करके कैप्चा कोड डाल के वेरीफाई कर देना है। आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद इस लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करके आगे का फॉर्म आपको फिलअप करना है, ठीक है। बाकी इसमें इसको नीचे करेंगे तो इसमें देखिए सब दिया है कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, ठीक है। तो सिंपल सा है, जैसे सारे फॉर्म भरे जाते हैं वैसे ही है। ये सिटीज़ आपकी दी गई हैं जहाँ पे list of qualification, sport person वगैरह बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं। जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। बाकी अगर कोई डाउट हो नीचे कमेंट में पूछ लीजिएगा या पूरा ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। तो thank you for watching.